हेलो एवरीवन, जैसे कि आज है 28 अक्टूबर और आज ग्रहण शुरू होने वाला है रात को एक बज के पाँच मिनट से, लेकिन चार बजे से इसका सूतक काल शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड, जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि आपको अपने पास ग्रहण के समय एक नारियल रखना है और जो ग्रहण के समय आपको कपड़े पहनने हैं वो भी ऐसे पहनने हैं जिनको आप रिजेक्ट कर सको। और साथ ही साथ ग्रहण के बाद आपको क्या करना चाहिए, क्या आपको ग्रहण के बाद नहाना चाहिए, जैसे कि दो बज के चौबीस मिनट पर ग्रहण खत्म हो रहा है तो क्या उसके बाद आपको नहाना जरूरी है, और कौन-कौन सी सावधानियां आपको रखनी है ग्रहण खत्म होने के बाद। अगर ग्रहण के समय छोटी-मोटी गलती आपसे हो जाती है, कुछ भी आपको लग रहा है कि ये मुझे नहीं करना चाहिए था और मैंने कर लिया है, तो उसके लिए आप क्या करें जिससे कि उसका कोई भी नेगेटिव असर आप पर ना पड़े। तो वही सारा डिटेल में आज मैं इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगी, तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। वीडियो को पूरा देखें, एक भी चीज़ मिस ना करें। चलिए जानते हैं। जैसे कि फ्रेंड, चार बज के पाँच मिनट से इसका सूतक काल लग जाएगा 28 अक्टूबर की शाम को ही। तभी से बहुत सारी सावधानियां आपको रखना शुरू कर देना है, जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताई हुई है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, साथ ही आई बटन में भी दे दूंगी, तो आप वो वीडियो देख सकते हो इस वीडियो को देखने के बाद। तो फ्रेंड, जैसे कि रात को एक बज के पाँच मिनट से ग्रहण स्टार्ट अट्ठाईस अक्टूबर की रात को, और दो बज के चौबीस मिनट पर ये ग्रहण खत्म हो जाएगा। ये ग्रहण भारत में भी दिख रहा है, इसलिए इसका सूतक काल माना जा रहा है, ठीक है। अब जैसे ही ग्रहण खत्म होगा इसका सूतक काल भी खत्म हो जाएगा। अब क्या है कि महिलाओं के मन में डाउट होता है कि क्या उनको ग्रहण के बाद नहाने की जरूरत है, तो रात को दो बज के चौबीस मिनट को कौन नहाएगा, कौन घर की साफ सफाई करेगा? कोई नहीं करेगा। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप बढ़िया सोइए पूरी रात, सुबह उठ जाइए। सुबह उठकर आप जैसे कि नहा धो लीजिए, घर की जो साफ सफाई होती है वो कर लीजिए, ठीक है। आप पूजा स्थल में जहाँ भी पूजा करते हो वहाँ पे थोड़ा सा गंगा जल छिड़क दीजिए और पूरे घर में भी अपने गंगा जल छिड़क दीजिए, ठीक है। और फिर उसके बाद भगवान जी की पूजा कीजिए, आराधना कीजिए, जो भी आपको करना है वो कीजिए। फिर साथ ही साथ भगवान जी से प्रे कीजिए कि आने वाला जीवन बहुत अच्छा हो और आपका बेबी भी पूरे तरीके से सेफ और अच्छे तरीके से जन्म ले। उसके बाद आपको कुछ ना कुछ दान जरूर करना चाहिए ग्रहण समाप्त होने के बाद। जैसे कि आप किसी गरीब को खाना दे सकते हो, खाना अपने घर में खिला सकते हो। नहीं कोई मिलता है तो आप मंदिर में खाना दान कर सकते हो, जैसे कि आप थोड़ा सा आटा, दाल, चावल वगैरह भी दान कर सकते हो, गुड़ दान कर सकते हो। ये चीज़ें दान करना भी अच्छा होता है, तो आप मंदिर में दान कर दीजिए, कोई नहीं मिलता है गरीब वगैरह। अब बात करें जो कपड़े आपने पहने हैं, उनको रिजेक्ट करना है तो उसको किसको देना चाहिए आपको। तो फ्रेंड, जो आपने ग्रहण के समय पे कपड़े पहने हुए थे उनको आपको फिर नहीं पहनना है दोबारा, ना ही वॉश करके ना ही कैसे नहीं पहनना चाहिए, ठीक है। ये माना जाता है घरों में, मुझे बताया गया था इसलिए मैं आपको बता रही हूँ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस। तो उन कपड़ों को आपको किसी को दान कर देना है, जैसे कोई गरीब है आपके आस पड़ोस में, कोई जैसे कि, अ, कचरा लेने वाले आती हैं, लेडीज़ आती हैं, कोई भी आता है, कोई भी गरीब आपको दिखता है, उसको वो कपड़े आप दान कर दीजिए। बस यही उन कपड़ों का आपको करना होता है, दोबारा नहीं पहनने होते हैं। इसके बाद बात करें नारियल की, जो आपने अपने पास रख रखा था उसका क्या करना है, तो उसका आपको या तो जल में प्रवाहित कर देना है, अगर आपके आसपास कोई कुआं है, नदी है, तो उसमें आप विसर्जित कर दीजिए। अगर नहीं है तो कहीं भी जमीन पर एक गड्ढा खोदकर उस नारियल को उसमें आप अंदर गाड़ दीजिए। इसके बाद एक मेन इंपॉर्टेंट चीज जो आपको जरूर करनी है वो है, ग्रहण के समय गलती से कोई मिस्टेक हो जाती है, कोई आपको लग रहा है कि कुछ गलत कर दिया मैंने, तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हमेशा पॉजिटिव रहना है, निगेटिविटी माइंड में नहीं लानी है। कोई गलती हो गई है हो जाने दीजिए, माइंड पर बिल्कुल मत लाइए, ठीक है। भगवान जी सब कुछ ठीक करते हैं। अगर ज़्यादा निगेटिविटी आप माइंड में लाओगे, अपने ज़्यादा सोचोगे, तो इससे आपको टेंशन बढ़ेगी और फिर बीपी भी हाई हो सकता है, स्ट्रेस लेवल बढ़ सकता है। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जो हो गया वो हो गया, भगवान जी सब कुछ ठीक करेंगे। तो अपने भगवान जी से एक बार प्रे कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। सो बस यही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो मैं आपको देना चाहती थी ग्रहण के बाद की। तो I hope सब लोग पॉजिटिव रहेंगे, कुछ भी नेगेटिव थॉट्स अपने माइंड में नहीं लाएंगे। और सावधानियों वाला वीडियो आपने नहीं देखा है तो वो जाके देख लीजिए, मैं लिंक आपको एंड स्क्रीन में भी दे दूंगी। ये जो वीडियो एंड होगा उसके बाद आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। चलिए बाय बाय, thank you.